अब मैं आपको सबसे जो मैतवपूर्ण जो बात है वो बताने जा रहा हूँ जो अमोमन मतलब किसान गरती करते हैं सेंपल लेते वक्त हैं नमस्कार किसान साथियो मैं अरविंद कुमार भिष्णोई यह आज जो वीडियो बना रहे हैं यह जो पिछला वीडियो बनाया था उसी का यह अगला पार्ट है और यह वीडियो बहुत मैतवपूर्ण होने वाला है सोईल टेस्टिंग के बारे में तो मेरे पास जैसे की फोन आते हैं किसान कहां गड़तियां करते हैं उसको मैंने मलब इस वीडियो के अंदर समझाने का प्रियास किया आप थोड़ा सा मेरे को यह बार्ड के अंदर आप मलब इसको देखते रहना और इस चीज़ को समझना अच्छी तरह और फिर उसको फो पॉइंट है वो है सही जगह का चुनाव और कितनी जगह से सेंपल लेना है तो सही जगह के चुनाव के लिए अपने को आपकी जो मतलब खेत की मिटी है कितने टाइप की है खेत की मिटी जिसे अच्छी है मध्यम है और ख्राब है या अच्छी और मतलब के ख्राब है या उसका comparison नहीं हो पाता तो इसलिए हमें जो आपके जितने टाइप की मिटी है जैसे तीन टाइप की है दो टाइप की है उसको सेलेक्ट करके उसके इसाफ से अपने को सौयल सेंपल लेने मान लो यह जवीन आपकी पाकर ये सही रही जमीन घ्राब जमीन में तो इसके अंदर एकंपल इस जमीन में से त्यार करना है जो सही जमीन लेते हैं वक्त हमारे को मालब जो साइट का किनारे हैं उनके 15-20-20 फिट के करीब मालब जगह छोड़ नहीं है और कोई भी पांस पार्ट है ऐसे आप मालब सेलेक्ट कर लो दो इधर दो इधर एक बीच में एक जो जमीन का टुकड़ है उसमें से कम से कम पांस सेंपल लेने ह करते हैं वह जानकारी भी दूंगा लेकिन उससे पहले अपने को यह तरीका समझना है जैसे यह आपने मालब जो तीन टुकड़े होगे हर तुकड़े के आपने पांस सेंपल ले लिए तो आपके पास कुल 15 सेंपल होगे उनको अलग लग बरना है अपने को अच्छी जमीन मध्यम जमीन है उसका एक जगे और जो मिती तीसरी टाइब की है उसका मलब के एक जगे सेंपल इकटा करना है जमीन के आपने पांच सेंपल लेने की जगे निशिचित कर ली अब दूसरा जो उसके आगे का पॉइंट इसको कौन से होजारों का इस्तेमाल करना है अपने को स्टील के उजारों का इस्तेमाल करते हैं किसान भाई जो ज़्यादा मेंगे उपकरन नहीं खरीद गए जो स्टील की खुरपी आती है वो एक स्टील की खुरपी ले लो स्टील के अंदर विसेशता है यह कोई भी अपने मलब इसको जमीन में करेंगा दिये अपने अफशेस पर जमीन को सफ करना है एक इस तक की मिटी है उपर से अठाणी है उसके बाद में अपने को मलब उसको खुरपी की साइथा से इसके अंदर से मिटी निकारनी है कोई पॉलिथीन की थेली पर रखनी है उसको मिटी निकारनी कारके और इसकी जो गहराई है सेंपल लेने के जो अपने जो खड़ा को देंगे उसकी गहराई है तो उसकी मलब लगब 6 से ज़्यादा होनी चाहिए 6 से 8 के बीच में होनी चाहिए 8 इंच तक मलब ले सकते हो लेकिन अगर आप जैसे बाग वगएरा जिसकी जो पसले जाड़े ज्यादा गहरी जाती है तो उसके अंदर मलब जैसे बाग हो उसमें अपने को मलब गहराई ज्यादा मलब रखनी प पांच सेम्पल इसी तरीके से जो मध्यम जमीन है उसके लेने हैं और पांच सेम्पल जो सबसे आपका जो खराब टुकड़ा है जहां जर्मिनेशन वगरा नहीं होता या जहां मलब ज़्यादा समझ आ रही है उसी के पांच सेम्पल इसी तरीके से मलब लेने हैं इस जमीन के दरी के उसी तर्वे कि उसको अला गठा करनाrictingों तेनों को अलग-लग-वबार इसको अलग-ख़राई करना इनको इलाना नहीं है कि को आपने स्योभ टेस्टिंग करवाएंगे हैं वह तीनों फाइनल जो मकसद है जो आपकी अच्छे उत्पादन देने वाली जमीन है जो अच्छी जमीन है इसके बरॉबर जो उत्पादन लेना है अपने को मद्यम और खराव जमीन से बरॉबर जो तीन सेंपल लेने का जो अपना मकसद है वो यह है जो खराव जमीनों को अपने को सु हुआई के उसको बिल्कुल सबस्केकर छी प। इसके हमलब के प्लस का निशान बनाने के बाद में ⇌ जो आने सामने प्लस करणे करें यह या और यह प데 है जो अपने इसकी u है निकाल के साइड में रख देनी है सिर्फ यह दो टुकड़े रखने है प्रोसीजर को अपने लो तीम बार रिपीट करना है तक कि जो फाइनल जो अपने पास सेंपल बचे उसमें लग बग आदा किलो मिट्टी हो और इससे निसान लगाए और दो साइड के टुकड़े हो म अदा किलों का सेंपल रहे जाएगा सबसे पहले किया है इसके अंदर अपने को किसान का नाम उसका पूरा पता और जो आख में जिस खसरे से कई लोग खसरा बोलते हैं कई किल्णा बोलते हैं जिस जमीन में उसको जमीन से रिलेट करने के लिए अपने को उसका मदलों जो क रखोट आये उसको आप मदलब तो वर्षय के लिए भी आपके पास एक रिकोर्ड हो जाये भी इतनी तरीकों हमने करवाई थी इसके लिए तो यह आपके पास मैंनल यह एक सिस्टम हो गया एक सेंपल हो गया इसी तरीके से जो आपकी सब से खराब जमीन है वो सेम प्रोसीज है उसका और एक जो जमीन है जो मद्यम जमीन है उसका और तीनों वो अच्छी तरह अपने मलब उसकी टेगिंग करके नाम जो मैंने बताए है किसान का नाम किसान का स्थान और सेंपल लेने की तारीक जमीन का जो खसरा नंबर और उसके अंदर मार्किंग भी करनी है यह हमारे अच्छे जमीन का सेंपल है यह मंदो जो ख्राब जमीन का सेंपल है और यह जो अध्यम जमीन का सेंपल है तक कि आपको ध्यान रहे हैं अब सेंपल आपने इकठे कर लिया मार्किंग कर दी उसके बाद में आपको इन सेंपलों को किसी लेब में ले जाके मतलब चेक करवाना ह चेक करवाना है अब मैं आपको सबसे जो मैत्वपूर्ण जो बात है वो बताने जा रहा हूं जो अमों में मतलो किसान गड़ती करते हैं सेंपल लेते वक्त है वो उस चीज का ध्यान नहीं रखते इस वजह से उनके जो सेंपल की जो रिपोर्ट है वो बहुत ही खराब आती ह सेंपल की रिपोर्ट सही है नहीं आ पाती और अपने को विस लेदियर जो मिलते है व बात नहीं आपको यहां व्लेक बॉर्ड में महलो बहुत हरा हूं जो समझारा हूं जो सबसे मैंतिवपूर्ण बात यह है जब अपने किसे पश तो जो जसे ये हैं आपकी लाइन ने माने जिसको खूड बोलते हैं ये लाइने हैं तो अगर आप इदर से सेंपल होगे मान दो ये वचल लिया तो जो पीछे की जो योग आ हुई है, उसकी मत्रहसे हैं इधर मत्लों ज्यादा होगी सारी करें यहां में यहां मत्रह ने समेंपल साय करहे हो जाएगी तो अपनी दिया रही दर्मick अरbud हुआ नहीं लेकिन नहीं टाने पिछली प्टिसल में दिया हुए पॉइंटों पे वहां उसकी देंसिटी होती है वह बहुत ज़्याधा उती है जगह से ले लिए तो आपने को जो रजयर्ट है वह गणता है अपने को उसके लिए के है यह जगह चोड़के शैंपल है है वोम्त्र यहां से लेने हैं जो आपकी कतार है पुद्धों की उसके अंदर से नहीं लेने अपने को बीच में से लेने हैं एक और जब आपकी जमीन खाली सबसे बेस्क्त जो मैं तरीका मांगता हूं कि जब आपकी जमीन खाली हो जेएuing तो आप उसके अंदर लमनाफास्वार्स है ऑलनाफासवड़ साथ जमीन में होती है 30 क्योंकि वह जो ज्ञाधा आ रही है छो पिछले पुछी पसलर आपने बाहना था वह पास्वड़़ का रही है वह सिर्फ एक लाइन के लीड़हर आ अबाधा— जो पोड़े की जरूरत को पूर्ए करने के लिए तो आप को सही मात्रा में जो किमा में घात का प्रोक्क को डेंख है तो टेशानी परबाव और बाव डालेगा आपका उटपादन निस्टी रूप से उटके कानुमिलेटी दोनों के लिएगा तो ये मुलिफ आप आव में ध्यान रखना है और अगर आप में बगेर जो जमीन की गुआई की सेंपल ले रहे हो तो आपको मालुल फैर dont a.org powiedzieć इस चीज बाप सेंपल लेने जाओ तो देखो कि हमने खाथ कंडा लिये उसके अजू बाजू बाजू लेना है जब छेटे से अपने खाथ देते तो तो सब जगें मैं समानमात्रा में होती है जब लेकिन वसील से बुआई करते हैं ना वो खाथ कि यह जो पसल की लाइन के ल कर लो तवी बगरा मार दो उसके बाद में दो तभी मार के स्वागा लगाता सारी जमीन के अंदर सब्सक्राइब यहीं तरीका है आपको इन चीजों का सावधान मंदव रखना चाहिए जब अपने पास किसी लेब उसकी जो रिपोर्टे अपने बेजते हैं रिपोर्टे रिपोर्ट आगई पाउलप जो आपको पता लगनषी घड़ जमीन की एक अरiden के आप को ये पता लग गया यह यह màㅋ ये अच्छी जमीन की रिपोर्ट है उनको आप बेतके कम्सेल स्लमाइब ऊँखर अच्छीत में क्मिण और चाहीए ँसको खाज की मात्रह है पी-एच् बनसील जो साल्ट होते हैं वह ज्यादा है तो उसको अच्छी से जमीन से उसको रिलेट करके अपने उसके अनुरूप चलेंगे तो अपनी जमीन का जो सारा का सारा टुकडा है वह एक जैसा हो जाएगा और सबका मलब उत्पदन मलब अपने को बहुत बढ़िया मिलने लग अब बात करते हैं किसान को कितने समय बाद में मलब जमीन के मिटी के सेंबल लेने चाहिए तो जमीन जहां आपके नॉर्मल उत्पदन आ रहा है जो आपके एरिये में आ रहा है आपकी जमीन मलब ठीक है मलब कुल विला के ठीक है तो आप उसको हर दो साल में मलब चेक करव लिजिए समश्या वाली जमीने हैं जहां पीज ज्यादा है इसी ज्यादा है या कुछ और मतलब समश्या है तो वहां आपको मनलो हर 6 मीने के अंदर सुरू सुरू के अंदर वह एक बार को आपने मनलो जो तीनी टुकड़ो का करवा लिया तो अपने को मनलो पता दगे कंपेर करेंगे इस चीज को भी मतलब के हमारी जो चीज है वो काम कर वही है बगहर मतलब लेबरोट्री के अपने पसल अच्छी हो गई जी जमीन सुद्र गई उन चीजों पर नहीं जांके अपने को जो लेब है सई तरीके से वह रेजल्ट देती है उस पर फॉक्स करना है तकि आ मेरे चैनल का नाम है अर्विंद्गुमार विष्णोई और आपको लगेगी है वीडियो मेरे दूसरे किसान भाईयों के लिए मैंता पुलना है उनके साथ मतलब सेर करें आपको बिलकुल आप संतुस्त हो जाते हैं अभी आप पच्छी जानकारी मिल रही है तो जो मेरे य झाल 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 झाल